हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निरुपमा और मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। त्योहारों का मौसम है और मावा की ज़रूरत तो सबको पड़ती है मिठाइयाँ बनाने के लिए, लेकिन बाज़ार का सबको पसंद नहीं आता है और घर पे बनाने में इसके बहुत झंझट लगता है। तो आज हम बिना किसी झंझट के मावा बनाएंगे सिर्फ दो चीज़ों से। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मावा बनाने के लिए एक कप milk powder लेंगे और उसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे और इसका एक थिक बैटर तैयार करेंगे। तो थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएं और इसको चलाते जाएंगे और इसमें लम्स नहीं पड़ना चाहिए, इसका ध्यान रखें। देखिए इस तरह का बैटर तैयार कर लेंगे और अब क्या करेंगे, अब हम इसको ढक देंगे और फ्रिज में रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए। और तीन घंटे बाद इसको निकालेंगे फ्रिज में से और ये देख सकते हैं आप कितना टाइट हो गया है और कितना दानेदार बन के तैयार हुआ है। तो ये अब हमारा मावा बिल्कुल तैयार हो गया है। आप इसी तरह से झटपट से तैयार करें मावा बिना गैस जलाए। तो इस तरह से घर पर मावा आप ज़रूर बनाएं और अपना समय बचाएं और मिलावटी चीज़ों से दूर रहें। और मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।